हिमाचल की चमबा पुलिस ने पिछले कई अरसे से चरस तस्क्रों पर नकेल कसी हुई है इसी अभियान के तहट पुलिस ने चेकिंग अभियान के दोरान एक व्यक्ति को 8 किलो 212 ग्राम चरस के साथ गिरफतार किया है यह शक्स चमबा के कंदला गाउं के पास सड़क पर की गई यह व्यक्ति टीकरी गड़ पंचायत का रहने वाला है और यह इस चरस की इतनी बड़ी खेप को लेकर चमबा की तरफ आ रहा था और पुलिस ने इसे वही पर गिरफतार कर लिया फिलाल पुलिस ने इस आरोपी के खिलाफ NDPS Act की तहत मामला दर्जकर इसे गिरफत को कंदला के पास से 8 कीलो दोसो बारा ग्राम चरस के साथ गिरफतार किया है उन्होंने बताया कि यह चरस तसकर पुलिस की झीम को देख कर घबरा के भागने लगा तो शक्क के अदार पर पूलिस ने इसके बैच की तालाशी ली तो उस बैठ मेंसरे 8 कीलो 20002ा प्राग्राम चरस मिली उन्होंने बताया कि फिलाल आरोपी को गिरफतार कर उसके खिलाफ एंडी पीएस एक्ट के तहत मामला दर्च कर उसे आदारत में पेश किया जाएगा उन्होंने कहा कि पूलिस का अभियान आगे भी जारी रहेगा चंबा से समधाता दोरत चोहान की र पूलिस वालों को देखके घबराया और उसको हमने अप्रिहंट किया उसकी तलाशी ली तो उसके पास से 8 kg और 212 ग्राम चरस उसके बैग से परामद हुई है उसका वेक्तिक नाम पता करने पर उसका नाम करंड सिंग है जो की टिक्रिगर्ड पंचायत का रहने वाला है उस उसको हमने अरेस्ट कर लिया है और थाना सदर में सदर चमबा में 20 NDPS Act के तहट के तहट केस रिजिस्टर किया है उसको आज हम प्रोड्यूस करेंगे कोट में हमारी जो यूनिट्स है special investigation unit है या जो थाने चौकियों के हमारे अधिकारी हैं पुलिस सेथ के अधिकारी हम समय पर नाके लगाते हैं समय समय पर हम चेकिंग करते हैं और हमें बहुत सक्सेस प्राप्त होती है इसमें बट स्टिल हम आम लोगों से भी हमें यह रिक्वेस्ट रहेगी कि कोई भी इस तरह की information है तो उसे हम से शेर करें special app का उनको knowledge दिया गया है तो उस पर वो शेर कर सक सकते हैं वो information हमारे लिए बहुत valuable हो सकती है कोई चोटी सी चोटी information जो आम आदमी को लगती है कि बहुत ज्यादा important नहीं है वो हमारे लिए बहुत important link हो सकता है जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट एंटरपाइब एसे ही लेटेस को बहुत पाने के लिए बैल इकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइख शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वादी